नमस्कार दोस्तों, मुर्दा कैसे भला लौटकर अपने घर वापस आ सकता है? कहने में तो ये एक असंभव सी कहानी लगती है, लेकिन जब इसको कोई संभव करके बता दे तो शायद हम यूँ कह सकते हैं कि आजकल मुर्दे भी हमसे बात करते हैं, आजकल मुर्दे भी लौटकर अपने घर को आते हैं। आज की कहानी कुछ ऐसी ही जिसमें एक कहानी ये बताती है सच्ची घटना कि मुर्दा अपने घर वापस लौट करके आ सकता है। ये कर्नाटका बेंगलुरु में एक जगह है डोडा विहार वल्लू। डोडा विहार वल्लू की ये सच्ची घटना आज आपको बता रहा हूं। यहाँ पर नवीन और अनुपल्लवी और इन दोनों के दो बच्चे, आराम से पूरा परिवार मज़े से रह रहा है, किसी बात की कोई फिक्र नहीं है। नवीन के आटा चक्की है और जब आटा चक्की से काम पूरा हो जाता है तब नवीन के पास एक पुरानी कार है जिसे वो टैक्सी के रूप में उपयोग लेता है और वहाँ से वो अपने लिए धन कमाता है। कुल मिलाकर के हम यूँ कह सकते हैं कि नवीन के पास न तो किसी बात की कोई कमी है, न तो साधन की कमी है, न ही व्यवसाय की कमी है। अपना पेट आराम से भर सकता है। अनुपल्लवी खुश है अपने दो बच्चों के साथ और अपने काम करने वाले पति के साथ। रोजाना नवीन अपनी आटा चक्की जाता है, काम करता है और वापस लौट आता है। जब वो आटा चक्की से थोड़ा जल्दी फ्री हो जाता है तब नवीन अपने कार का उपयोग करता है, उसको टैक्सी बनाता है और वो काम करता है। लेकिन क्या पता कि वापस एक दिन लौट के नवीन आएगा या फिर नहीं आएगा। ये कहानी है 23 जुलाई 2022 से शुरू होती है। 23 जुलाई 2022 को नवीन रोजाना की तरह अपने घर से टैक्सी लेके निकल जाता है। नवीन को ये ज़रूर पता था कि आज आटा चक्की पे टैक्सी रोकेंगे, आटे चक्की के लिए काम करेंगे और वापस लौट करके आएंगे। अगर समय से पहले फ्री हुए तो यहाँ पर टैक्सी से कुछ पैसे कमा लेंगे, उसके पास उसके बाद में लौट आएंगे। लेकिन 23 जुलाई 2022 को वापस नहीं लौटता है। शाम होती है, 8 बजते हैं। अन्नू पल्लवी की धड़कन तेज हो जाती है कि आज नवीन वापस लौट करके क्यों नहीं आया। 8 से 9, 9 से 10, 10 से 11 और यूं करते करते 24 तारीख की सुबह सूर्य किरण धरती पर आ जाती है।
अनु पल्लवी पूरी रात नींद नहीं ले पाती और ये सोचती है कि आखिर उसके पति आज वापस क्यों नहीं आए हैं, आज ऐसा क्या हो चुका है। अनु पल्लवी लगातार कोशिश करती है, अपने फ़ोन से लगातार कॉल मिलाती है, लेकिन फिर भी लौट वापस वहाँ से कोई उत्तर नहीं आता है। इस पर अनु पल्लवी उनके मित्र, उनके दोस्त, उनके रिश्तेदार यहाँ सब फ़ोन करती है, लेकिन वापस वहाँ से कोई जवाब नहीं आता। इसी बीच पुलिस कंप्लेन करवानी चाहिए अनु पल्लवी को, लेकिन अनु पल्लवी ये सोच के पुलिस कंप्लेन नहीं करवाती है कि शायद बाहर चले गए होंगे रिश्तेदार में कहीं, जल्दी ही वापस लौट करके आ जाएंगे। इसी बीच एक अनु पल्लवी की ननंद जो नवीन की बहन होती है वो पास ही रहा करती है। रोजाना नवीन और बहन के बीच में बात होती है, लेकिन इस बार बात नहीं हुई क्योंकि काफ़ी एक हफ्ता हो चुका था, नवीन लौट करके वापस नहीं आया था। दो अगस्त को बहन ने भाई को कॉल किया, लेकिन भाई कॉल नहीं उठा रहा है। इस पर बहन नवीन के घर मिलने आती है और बोलती है कि आखिर नवीन फ़ोन क्यों नहीं उठा रहा है, कहाँ है। अनु पल्लवी से मिलने पर पता चलता है कि नवीन सात दिन से ऊपर हो चुके हैं, घर नहीं लौटे हैं, बाहर ही है कहीं। जब नवीन की बहन अनु पल्लवी से कहती है कि सात दिन हो गए, अभी तक लौटे नहीं हैं, पहले तो मुझे फ़ोन करना चाहिए था, फ़ोन क्यों नहीं किया। इस पर अनु पल्लवी कहते हैं कि मैंने आपको परेशान करना उचित नहीं समझा। फिर बहन कहती है कि आप तूने पुलिस में कंप्लेन तो करवा दी है। अनु पल्लवी कहती है कि मैंने पुलिस में कंप्लेन नहीं करवाई है, ये सोच के नहीं करवाई है कि हो सकता है वो अपने गांव चले गए हों, वापस लौट करके आ जाएंगे, पुलिस का लफड़ा होगा तो रिश्तेदारी में बदनामी होगी। इस पर नवीन की बहन पुलिस की कंप्लेन न करवाने पर उसे डांटती है और हाथ पकड़ करके पुलिस स्टेशन लेके जाती है। पिनिया पुलिस स्टेशन जाने पर पुलिस स्टेशन में कंप्लेन दर्ज करवाई जाती है और पुलिस नवीन का फोटो और क्या-क्या घटनाक्रम हुई वो सारी तथ्य जुटाती है और लग जाती है एक सर्च ऑपरेशन में कि आखिर क्या हुआ। पुलिस तथ्य जुटा रही है, पुलिस सीसीटीवी कैमरा चेक कर रही है और पुलिस अपनी जांच पड़ताल लगातार कर रही है। इधर 6 अगस्त का समय हो जाता है। 6 अगस्त को नवीन के घर सारे रिश्तेदार आ चुके थे, सारे के सारे घर पर आ चुके थे। कोई रो रहा है, कोई चिंता में है, कोई कैसे ही है, कोई कैसे ही है, अपनी प्रतिक्रिया दे रहा है कि आखिर क्या हुआ, क्यों नहीं आया नवीन, कहाँ चला गया, फ़ोन नहीं लग रहा है, उसकी लोकेशन कहाँ होगी, नवीन कैसे होगा। लेकिन अचानक से नवीन सही अवस्था में अपने घर के दरवाजे पर नॉक करता है। जैसे ही सब उसकी तरफ देखते हैं तो खुशी का ठिकाना नहीं रहता। नवीन अपने घर वापस आ चुका था।
नवीन अपने घर वापस आ चुका था। अब कहानी शुरू होती है यहां से कि आखिर नवीन वापस कैसे आया और अन्नू पल्लवी नवीन को देख करके एकदम सकपका गई थी कि नवीन वापस कैसे आ सकता है। शायद वो इस डर से कि हो सकता है नवीन वापस नवीन ने अनु पल्लवी ने यह सोच लिया कि नवीन अब इस दुनिया से जा चुका है। पुलिस को सूचना दी जाती है कि नवीन वापस आ चुका है, इसलिए उनमें से एक बंदा पुलिस को फ़ोन कर देता है कि भाई नवीन वापस आ चुका है, आप सर्च ऑपरेशन बंद कर दीजिए। पुलिस आती है, इधर अन्नू पल्लवी अभी भी बेहोश पड़ी है, सकपकाई हुई है नवीन को देख करके कि आखिर ये कैसे संभव हो सकता है। जैसे अनु पल्लवी ने यह मान लिया हो कि उसका पति इस दुनिया में नहीं रहा है। पुलिस पूछताछ करती है, घर पे आती है और नवीन से पूछताछ करती है कि भाई बारह दिन आपके घर वाले परेशान थे, तो इस इसमें तुम कहाँ थे, कौन सी दुनिया में थे, घर वाले इतना परेशान हो रहे थे, तुम कौन सी जगह थे। तो नवीन सारी बात बताता है। नवीन कहता है कि मैं तेईस जुलाई को घर का काम करके वापस आ रहा था, चक्की का काम करके वापस आ रहा था। इसमें मुझे दो लोग मिलते हैं जो कहते हैं कि मुझे अपनी टैक्सी से थोड़ी दूर छोड़ दो। उन दोनों लोगों को सवार करता हूं टैक्सी पे। थोड़ी दूर जाने के बाद में एक तीसरा आदमी और मिलता है और तीसरा आदमी ये कहता है कि मैं इन दोनों आदमियों को जानता हूँ, आप हमें एक गांव में छोड़ के आ जाए, मैं भी इनके साथ ही जा रहा हूँ। ऐसे में सुनसान रास्ता था, रात बहुत हो चुकी थी, मुझे ये डर था कि अब शायद मेरे साथ कुछ ना कुछ गलत होगा, लेकिन काम था जो मैं काम कर रहा था। सुनसान जगह जाने पर इन तीनों आदमियों से मैंने पूछा कि आप मेरे साथ क्या करने वाले हैं। उन तीनों आदमियों को दया आ जाती है। वो ये कहते हैं कि देख भाई, हमें इस काम को करने के लिए दो लाख रुपए मिले हैं और नब्बे हज़ार रुपये हमें एडवांस मिल चुके हैं और एक लाख दस हज़ार बाकी हैं, अब हमें तुम्हें मारना ही पड़ेगा। नवीन ये बात सुनकर के घबरा जाता है। वो कहता है मरना तो मुझे वैसे ही है, लेकिन मरने से पहले क्या मैं मारने वाले का नाम जान सकता हूँ, क्योंकि मेरी तो किसी के साथ कोई दुश्मनी भी नहीं है। ऐसा मैंने क्या गलत किया है कि कोई मुझे मरवाना चाहता है। मुझे मरना तो है ही, लेकिन मरने से पहले क्या आप मुझे मारने वाले का नाम बता सकते हो? इससे मैं चैन से मर सकता हूँ। यहाँ पर जो तीनों लोग होते हैं वो थोड़ा सा पसीज जाते हैं। उनमें से एक ये कहता है कि ये आपको मरवाना चाहते हैं, और वो कौन था दोस्तों? वो थी उसकी पत्नी अन्नू पल्लवी।
ये सुनकर के नवीन की हालात ख़राब हो जाती है और नवीन ये कहता है कि मैं तो ये नाम सुनकर के वैसे ही मर चुका हूँ, आप मुझे मार ही दीजिए। इस पर उन तीनों का दिल पसीज जाता है और तीनों का दिल बदल जाता है। वो कहते हैं कि हम नवीन को नहीं मारेंगे और वो तीनों मिलकर के नवीन के साथ पार्टी करते हैं और उसमें भयंकर रूप से शराब पीते हैं। शराब पीने के बाद में तीनों नवीन को बेहोश करके उस पर टमाटो केचप लाया जाता है और टमाटो केचप इस तरह से पूरे शरीर पे लगाया जाता है और फिल्टर लगा करके एक फ़ोटो खींची जाती है और वो फ़ोटो पल्लवी को भेजा जाता है व्हाट्सअप से ये बताने के लिए कि वो मर चुका है, नवीन अब ख़त्म हो चुका है। नब्बे हज़ार उन्होंने एडवांस ले लिए हैं, एक लाख दस हज़ार जो रुपए बचे हैं वो हमें दे दो, हमारा काम कंप्लीट हो चुका है। अनुपल्लवी वो फ़ोटो देखती है। सुबह वो तीनों उसके पास जाते हैं। अनुपल्लवी एक लाख दस हज़ार रुपये उसे देती है और काम तमाम हो जाता है। अनुपल्लवी खुश होती है कि उसका पति मर चुका है। लेकिन भला कोई अपने पति को अपने पति को क्यों मारना चाहेगा? इसके पीछे भी एक कहानी है। हिमावत कुमार नाम का एक लड़का था जिसके साथ वो धनाढ्य था, जिसके साथ अन्नू पल्लवी अक्सर मिला करती थी। जब चक्की चलाने के बहाने से या टैक्सी के बहाने से जब नवीन घर से बाहर रहता था तब उससे मिलता था और वो उसकी और उसके सास के लिए एक गिफ्ट रोज़ाना ले जाया करता था, जिससे उनका मिलना जुलना अधिक हो चुका था। और मिलने जुलने के बाद में हिमावत कुमार उनसे रिलेशन में था और उनकी पत्नी जो अन्नू पल्लवी थी वो ये चाहती थी कि अब अगर उनका पति रास्ते से हट जाए तो हमें मिलने से कोई नहीं रोक सकता। इसलिए अन्नू पल्लवी उसको कहती है कि रास्ते से हटाने के लिए हम तो किलर हैं नहीं, हमने कभी किसी को मारा नहीं है, इसलिए किसी को हायर करो ताकि वो काम करे। हिमावत कुमार उन तीन लोगों को खोजता है जो उस दिन तेईस जुलाई को नवीन को साथ लेकर के सुनसान जगह जाते हैं। दो लाख में डील होती है, पैसे भी हिमावत कुमार ही देता है। लेकिन तेईस जुलाई को ख़त्म होने के बाद में जब वो फ़ोटो अन्नू पल्लवी के पास आती है और अन्नू पल्लवी हिमावत कुमार को फ़ोटो भेजती है कि नवीन हमारे रास्ते से हट चुका है, इससे हिमावत कुमार उस फोटो को देखकर देखकर पछतावा करता है कि मैंने एक पत्नी को छीन लिया, उनके दो बच्चे हैं उनको छीन लिया, सिर्फ एक लड़की के प्यार में एक व्यक्ति की मैंने जान ले ली। कल को अन्नू पल्लवी से पुलिस पूछताछ करेगी और पूछताछ करने पर मेरा नाम भी सामने आएगा तो मेरी बदनामी होगी। इसलिए हिमावत कुमार एक अगस्त को फांसी पर झूल करके अपनी आत्महत्या कर लेता है, अपनी जान को त्याग कर देता है, त्याग देता है। इस बात से भी अन्नू पल्लवी परेशान थी और ये सारा किस्सा पुलिस को बताते बताते नवीन रोने लगता है और अब पुलिस उन आ, उसकी सास को सास को भी गिरफ्तार कर लेती है जो इस आ, काम करवाने में साथ में थी, और अन्नू पल्लवी को गिरफ्तार कर लेती है और उन तीन लोगों को गिरफ्तार कर लेती है।
कुछ समय बीत जाने के बाद में नवीन पुलिस स्टेशन जाता है और पुलिस स्टेशन जाने के बाद में कहता है कि मैं मेरा केस वापस लेता हूँ, इन सब को आप छोड़ दें, मैं मेरी पत्नी से प्यार करता हूँ, मेरे बच्चे घर में अकेले हैं, इनके बिना मेरे से रहा नहीं जा रहा है। पुलिस कहती है कि ये केस तो दर्ज हो चुका है, अब जो भी कहना है कोर्ट में कहना और कोर्ट क्या कहता है उसके आधार पे ही हम काम कर सकते हैं। तो ये कहानी थी अन्नू पल्लवी की और हिमावत कुमार की, जिसमें हिमावत कुमार डर के मारे पहले ही फांसी से झूल जाता है और तीन किलर जिनका दिल बदल जाता है और टमाटो केचप लगा के नकली फ़ोटो भेजते हैं और नवीन कुमार इस तरीके से अपने घर वापस आता है और अन्नू पल्लवी जो अपने पति को बहुत ज़्यादा कभी प्यार करती थी वो भी उसको मारना चाहती थी। धन्यवाद। कुछ भी हो सकता है, सतर्क रहें, सावचेत रहें।